क्या कि हम एन की प्यार किये प्यार करना क्या कोई गुना गया है scho Alto का प्यार खतन हो गया आप अपनी गलती मांने आरी जादी कांगा सिया ह 도ब वो सवाल आप लोग के मी मन में होगा, आरती क्यों शादी की, सबसे पहला सवाल यही कि आरती आपने क्यों शादी किया, किसादी ब sum? अब यह ठीक नहीं है आइसे सर्दीव हो गया है तो साथी देखिए अपने तो हम मर्जी से नहीं किये एक देखिए मेरे साथ कैसे हद सावा हो तो आप लोग जानते ही है एक तो दर मेरा तो घर तो उजर गया मेरा प्यार भी चले गया क्या करते इतना मेडिये वाले सब इतना देश में भी हम जा गया है कि हमसे कौन साथी करता कोई तो करता नहीं मतलब कोई भी क्या करते समाच भी मतलब घर में रहते तो समाच सब भी मतलब बहुत ऐसे पपा सब को ताना मार रहते कि देखिया ऐसे है तो ठीक नहीं है तो सब अपने आप में विचार किये कि देखि करा दिजेगा तो ठीक रहेगा आगे जब आप यहां पे आए थी आरती छोटू के घर पे तो सब आप लोग उसे पूछता था आप से पूछता था सबसे पहले सबसे बाद में पूछता था कि आप किस रिस्ते से इस घर में रह रही है छोटू के घर पे कि हम तो छोटू के लिए आए थे हैं और लोग कह रहे थे कि आखिर आप कैसे किस रिस्ते से तो उस समय रिस्ता का नाम नहीं था और पांच महिना छे महिना गुजर गया है आरती और आपने अब छोटू के भाई से शादी कर ली है अब आपका हक बन गया इस घर पे लेकिन फिर भी लोगों को परिशानी हो रही है क्या पता लोग को क्या परिशानी हो रहा है क्या करें अब क्या वो सब को मन में चलता है कैसी जिंदगी जी कर दो जाब दो चलो वहां पर अच्छा से को सदी के मुद्दे पर बात करेंगे अगए तो वही सब भी भी दिये आप बोले क्या कारती डड़के मारे भाग गई दो दो आप से बहुत ख्राप ख्राप पूछे जाते हैं कि आवाज बहूता है कि अपने में पूरा एक सकते हैं ऐसे मतलब बोलते हैं कि आपको तो भामे क्या दिये हैं सादी कि में कैसे मतलब हमें क्या सबरचाए मैं क्या है इस आपके पास कोई और ओप्षन नौकरी करना या फिर दूसरे जगह शादी करना कोई अक्सेपट करता है आप ये लोग तो बताईए, आप ये लोग बताईएगा ना। इस घर में महान हम इन फैमिली वालों को कहेंगे, कि इस लड़की को समहाले हैं ये लोग। अच्छा, माबाप का याद आया ममी पापा की शादी में आते, या फिर कुछ भी ऐसा लगा, क्योंकि जब बेटी का शादी होता है ना, हलांकि जो भी पहले कुछ भी हुआ हो, लेकिन माबाप का याद तो जरूर आया होगा, या भाई का, या दादी का, कि हाँ आते, वो लोग भी शादी में रहते, देखते, हलांकि शादी आपका उस तरह से नहीं हुआ है, लेकिन फिर भी शादी का सपना एक लड़की का होता है, वो तो देखिए सो भाविक है, जो जनम दिया, उसको तो याद कोई भूल नहीं सकता है, कोई भी रह, हाम रह या कोई भी रह, लेकिन उसका दरका किया है, तो उस कैसे हो सकता है, उम्मी पापा से कभी मिलने का उमीद तो नहीं है ना, कैसे रहेगा उम्मीद, उस तरह का करता मिलने वला काम करता, तो इस अहला देखना नहीं बढ़ता आज, आप अपनी गल्ती मानती है आरती हम गल्ती तो मानते हैं मेरे सब भी गल्ती हुए हम से जदा हूँ सब भी गल्ती हुए हम कहां बोलते हैं जहां पे गल्ती हैं सब बोलते हैं कि उसका गल्ती है तो उसको जैल भीजवाएंगा निकाल ये गल्ती है मेरा गल्ती कहां है क्या कि कि हम यहीं प्यार किये, प्यार करना क्या कोई गुना है, हम अपने माबब को नहीं बताए, पपा को नहीं बताए, क्या को बता के आज की डेट में प्यार करता है, जहीं बता के करता है, वहीं तो, गल्ती यहीं न किये कि नहीं बताए हम उसको, पपा को नहीं बताए, बादम नहीं है। आर्ती के ममी पापा और जो भी भाई मिल करके छोटू की हत्या किये। उससे बड़ा अपराद आर्ती ने नहीं किया। आर्ती बस उस समय रियाक्शन दी। छोटू मर गया। जिसके कारण आर्ती फूट फूट के रोने लगी। इनका वीडियो शूट हुआ। औ आने लगे और इनका निगेटिव जादा चला है। लड़की है ना गालियां बहुत पढ़ी आर्ती को बहुत जादा। अब आर्ती पांच-छे महीने बाद आगे बढ़ना चाही। तो इनको फिर से गालियां पढ़ रही है। प्यार भूल गई अपना पांच महीना छे मह प्यार भूल ली, दूसरा शादी कर ली। तो ऐसे आखिर क्या कोई लड़की करेगी। कहां जाती ये बताइए ना बीना शादी के यहां रहती आपको अच्छा लगता है। लेकिन शादी करके कोई लड़की इज़त से रह रही है। तो मेरे हिसाब से ये गलत नहीं है। हलांकि बड़े-बड़े लोग आपको बोल रहे हैं कि आपने गलती किया और भैसूर का बात कहां से आगया। शादी तो हुई नहीं थी छोटू से आपकी। वही बातनाम लोग का प्यार मोबाच चल रहता, प्यार था, साधी थोड़े नुआता भैसूर होगा। साधी हो यहां पर जो विद्वा हो जाते हैं लड़का या लड़की जो भी शादी के बाद वो आगे बढ़ते हैं अपने लाइफ में और सब लोग समाज यही कहता है कि आगे बढ़ो ना अब जो बीत गया सो बात गया आगे बढ़ो लेकिन जब कोई खुशी-खुशी आगे बढ होता रहे आरती के जिन्दिगे में कभी खुशी आई ही ना यही सोच के से कर रहे है ना और कल आपका एक वीडियो वारल हुआ था आरती बहुत जादा आप गुस्से में थी मतलब वो इतना गुस्सा था कि आप बोल रही थी कि मैं मुद्दा हूं मुझसे बात करो जो बा चास साथ आदमी थे वहां बुलाए हम गए वहां पर जो इसे जैसे क्वेस्टन कर रहा था वो इसे मुझसे जवाब दे रहते उसका जितना आप भार दिन बारा घंटा बैठा के लेते बारा घंटा हम नहीं देते तो वो तो अलग मेटर था उसमें नहीं कोई क्वेस्टन अबाँ पिर्द कर रहा था उदार। अब कोई धार से क्या बोले की नहीं आरती जी अपने अपने में सभना करने लगए अपने में पूरा बवाल उठा तिया अपने में मेरा कविए बात भी नहीं सुन था धीरे से बोलते नहीं आर..जो से बोली। شोर heel आवाज नहीं आ है ना आधा हम आखा बोले कि चले जाए आरती जाए अर्ति जाले जाए जाए आप अई हम लूज कि देखे बाए अगर जर्बूच रहे हैं तो पूछने देजिये हम धेर है उसका जबाब तपट है अगर नहीं धे जाए में जबनुकर तो उसी वा से आड़ा हुना लग दे अब किसी मीडिया करंए को इंटर्व्यूग नहीं देंगे में खुश रहना चाहती है क्या करें आप ही लोग बनता हैं सब दिनों इसे ही रहे हैं